नमस्कार मित्रों, हमारे बहुत सारे मित्रों ने रिक्वेस्ट की थी कि fat loss के डाइट के ऊपर एक वीडियो बनाइए। तो सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि fat loss के डाइट के लिए मैं सभी के लिए एक ही जैसा डाइट नहीं बता सकता हूँ। हमारे पूरे भारत में अनगिनत प्रकार के अन्न पदार्थ हैं, अनगिनत प्रकार की सभ्यताएँ हैं और हर किसी का शरीर अलग अलग होता है। तो सबके लिए मैं एक ही जैसा डाइट नहीं बता सकता हूँ, लेकिन मैं आपको चार ऐसी चीज़ें बताऊँगा जिनको करने से आप अपना वज़न ज़रूर कम कर पाओगे। तो सबसे पहली चीज़ है, आप खाने में प्रोटीन और फाइबर ये दोनों चीज़ों को बढ़ाइए। हमारे भारत के सभी अन्न पदार्थों में प्रोटीन और फाइबर वैसे भी बहुत अधिक होता है, लेकिन हम ही ऐसे हैं कि हम वो खाते ही नहीं हैं। तो प्रोटीन के लिए आप दाल चावल ले सकते हो, लेकिन दाल चावल में दाल तो अधिक होनी चाहिए, ये ध्यान ज़रूर रखिए। बाजरे की रोटी में बहुत सारा प्रोटीन होता है। चने, राजमा और बहुत सारे जो करधान्य होते हैं उनमें भी बहुत सारा प्रोटीन होता है। और खाते वक्त आप दही या छाछ भी ले सकते हो। तो भोजन करते वक्त आपको ये ध्यान में रखना है, आपकी जो भोजन की थाली है उसमें प्रोटीन की चीज़ें अधिक हो। फाइबर के लिए हमें हरी सब्जियां, टमाटर, ककड़ी, गाजर आदि ऐसी चीज़ों का उपयोग करना चाहिए। खाने में अगर आप प्रोटीन और फाइबर की चीज़ें बढ़ाएंगे तो आपका शरीर अपने आप अच्छा काम करने लगेगा और आपका वज़न ज़रूर कम होगा। तो दूसरी महत्वपूर्ण चीज़ है कि आप बार बार खाना मत खाइए। बहुत सारे लोगों को आदत होती है कि वो बीच बीच में कुछ ना कुछ मुंह में डाल ही देते हैं। दिन में तीन या चार बार अच्छा सा खाना खाइए और बीच बीच में कुछ ना कुछ खाने की आदत छोड़ दीजिए। बहुत सारे लोग ये कह के खुद को फंसाते हैं कि मैं तो बहुत ही हल्का खाता हूँ, मैंने तो सिर्फ एक बिस्किट ही खाया था, मैंने तो सिर्फ एक चिप्स ही खाया था। लेकिन ये चीज़ें जब हम दिन में बार बार करते हैं, रोज़ करते हैं, तो उन चीज़ों का ज़रूर फ़र्क पड़ता है। तो सुबह के नाश्ते में आप अच्छे से फलों का या दूध का सेवन कीजिए या फिर सीधे भोजन ही कर लीजिए। फिर दोपहर में अच्छा सा प्रोटीन और फाइबर वाला खाना खाइए। शाम में फिर दूध या फल खाइए और रात का खाना फिर से भरपेट खाइए। लेकिन हर खाने के वक्त आपको प्रोटीन और फाइबर आपके खाने में ज़रूर रखना है। तीसरी बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि आपको खाने में एक साथ बहुत अधिक नहीं खाना है। बहुत सारे लोग खुद को ऐसी आदत डाल लेते हैं कि वो एक ही साथ बहुत ज़्यादा खाना खाते हैं। आपका स्टमक भी एक प्रकार का मसल ही है। जब भी आप दबा दबा कर खाते हो तब आपके स्टमक का आकार बढ़ते जाता है। फिर कुछ दिनों के बाद अगर आपने अपने ज़रूरत के जितना खा भी लिया तो भी आपका पेट भरता नहीं है। तो आपको एक साथ में अधिक नहीं खाना है, जिसके कारण आपका स्टमक का आकार नहीं बढ़ेगा और आपको ज़्यादा भूख नहीं लगेगी। चौथी और आखिरी चीज़ ये है कि आपको शक्कर, मैदा, बाहर का खाना, चाय, कॉफ़ी, कोल्ड ड्रिंक ऐसी चीज़ों से दूर रहना है। मैं ये नहीं कह रहा कि आप कभी भी मिठाई मत खाइए या फिर शक्कर मत खाइए, गुड़ मत खाइए, कभी बाहर का मत खाइए, लेकिन इन सभी चीज़ों के ऊपर आपका कंट्रोल होना चाहिए, ना कि इन चीज़ों का आपके ऊपर।
ये चीज़ें कब खानी है, कब नहीं खानी है, ये आप तय करोगे, ना कि आपको कभी दिख गई और आपने खा लिया, आज बड़ी भूख लगी है तो आज मैंने खा लिया। इस तरह से मन को कमज़ोर नहीं बनाना है। आप अपने आप से तय कर लो, हफ्ते में एक बार, पंद्रह दिन में एक बार, या फिर आपके हिसाब से जो भी सही हो वो वक्त तय कर लीजिए। इन चार चीज़ों को अगर आपने अपने जीवन में अपना लिया तो आपका वज़न ज़रूर कम होगा। हाँ, आपको व्यायाम को भूलना नहीं है, आपको हर रोज़ व्यायाम ज़रूर करते रहना है। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में।